फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आलू की चाट, वो भी एकदम नए तरीके से। इसे बनाने में सिर्फ़ पाँच मिनट लगेंगे और इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होगा। पाँच मिनट में हमारी एकदम तीखी चटपटी और नए तरीके की आलू चाट बनकर तैयार हो जाएगी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ काजोल और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल mkajolskitchen में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, नए तरीके से आलू चाट बनाने के लिए यहाँ पर मैंने सात आलू लिए हैं। वज़न में ये आधा किलो यानी कि 500 ग्राम होंगे। आलू को मैंने पहले से अच्छे से वॉश कर रखा है ताकि इसकी मिट्टी निकल जाए। अब इसे हम अच्छे से छील लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पीलर की हेल्प से हम इसे अच्छे से छील ले रहे हैं। अब इसे हम साफ पानी में ऐड करेंगे। इसे हम साफ पानी से अच्छे से वॉश करेंगे, बट उससे पहले सारे आलू हम छील के रख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे आलू अच्छे से छील लिए हैं। अब इसे हम एक दो बार साफ पानी में अच्छे से वॉश कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये जो मैं आलू की चाट की रेसिपी बता रही हूँ, इससे आप दो तरह की रेसिपी तैयार कर सकते हैं, आलू चाट और आलू चिप्स की। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिए, मैं दोनों चीज़ें आपको बनाना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आलू को दो पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है। तो आप देख सकते हैं पानी हमारा एकदम क्लीन है। तो चलिए इसे अब हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चिप्स काटने वाली मशीन ली है, इसे आप चिप्स कटर भी बोल सकते हैं। तो जैसे हम आलू की चिप्स काटते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें सारे आलू इस तरीके से कट कर लेने हैं, यानी कि आलू के स्लाइस। आप चाहें तो आलू को चार भाग में काट कर भी आलू की चाट बना सकते हैं, बट इस तरीके से कट करने से आलू एकदम क्रिस्पी फ्राई होते हैं और इसका चाट खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने सारे चिप्स कट कर लिए हैं। अब इसे हम किसी कॉटन के कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि इसमें मॉइस्चर ना रहे। तो इस तरीके से हमें आलू के स्लाइसेस को अच्छे से सुखा लेना है, जिससे कि इसे फ्राई करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, फटाफट फ्राई हो जाएंगे और ऑयल भी बहुत ही कम लगेगा। और आप चाहें तो इसे टॉवेल से भी इस तरीके से दबा दबा कर सुखा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारे आलू के स्लाइसेस बहुत ही अच्छे से सूख चुके हैं। तो चलिए अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑयल पहले से गर्म करके रखा था। अब एक आलू की स्लाइस ऑयल में डालकर देखेंगे। अगर ये स्लाइस ऊपर आ जाती तो आप समझिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो ये देखिए ये ऊपर आ चुकी है। तो इसी तरीके से हम सारे स्लाइस ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम हम यहाँ मीडियम टू हाई रखेंगे, जिससे कि ये नरम नहीं पड़ेंगे और थोड़े से क्रिस्पी फ्राई होंगे। इससे हमारी चाट बहुत ही कुरकुरी बनेगी। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप आलू के चिप्स भी बना सकते हैं, बट उसके लिए आलू को आपको क्रिस्पी होने तक ऐसे उलटते पलटते रहना है। तो मैं इसे ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करूँगी क्योंकि मैं आलू चाट बनाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए जब इसका कलर इस तरीके से हो जाए तब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। और अगर आप आलू की चिप्स बनाना चाहते हैं तो इसे थोड़ा सा और क्रिस्पी होने तक फ्राई कीजिएगा। इसी तरीके से आपकी इंस्टेंट आलू की चिप्स भी बनकर तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम बाकी आलू की स्लाइसेस भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए सेकेंड बैच भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी आलू पापड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसमें दो पिंच हम काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, आप चाहते इसे स्किप भी कर सकते हैं। और दो पिंच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। इसके बाद इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू पापड़ी को दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसे हम इस तरीके से थोड़ा सा तोड़ देंगे ताकि चाट जो है खाने में अच्छी लगे, एक ही बार में मुँह में चली जाए। फ्रेंड्स, आपने आवाज़ सुनी होगी कितने क्रिस्पी बने हैं। अब इसमें हम दही ऐड करेंगे। दही आप तीन से चार चम्मच ऐड कर सकते हैं। आधी कटी हुई प्याज और दो हरी मिर्च ऐड करेंगे। दो पिंच भुना हुआ जीरा ऐड करेंगे। दो पिंच लाल मिर्च पाउडर और दो पिंच चाट मसाला। लाल मिर्च मैंने दोबारा इसलिए ऐड करी है ताकि दही के खट्टेपन को बैलेंस करे और चाट थोड़ा सा तीखा बने। दही आपको फ्रेश ही यूज करनी है। इसके बाद यहाँ पे मैंने टोमेटो सॉस ऐड कर दिया है, जो कि मीठी चटनी का काम करेगा। और यहाँ पे मैंने नमकीन ऐड कर दी है। इससे चाट हमारे देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में भी। तो चलिए इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी जल्दी एकदम फटाफट हमारी आलू चाट बनकर तैयार हो चुकी है। तो जब भी आपका कुछ तीखा चटपटा या नमकीन खाने का मन हो तो आप भी सिर्फ पाँच मिनट में ये तीखी चटपटी आलू चाट बनाइए और एंजॉय कीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और ऐसी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। तो मिलती हूँ फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.